जय महाकाली, जय माँ विंध्यवासिनी। आप लोग कैसे हैं फ्रेंड? ठीक है, आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे, सही, स्वस्थ होंगे और माँ आप लोगों पे अपनी असीम कृपा बना के रखे, आपके बिगड़े हुए काम सारे बन जाएं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके आगे लेके आई हूँ, ये मैं आपको स्टोन दिखा रही हूँ। जैसे कि ये स्टोन राहु केतु और शनि के लिए है और ये लहसुनिया, ये सॉरी लाजवत्र स्टोन है। तो इसे मैंने गोल्ड में बनवा के दिया है किसी को। तो फ्रेंड्स, ये मेरा, मैंने इसे लैब टेस्ट भी करा रखा हैगा और ये मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी शेयर करूं कि ये कौन से लोग, मतलब कौन से ग्रह के स्वामी जो होते हैं परेशान करते हैं और हम इसे धारण कर सकते हैं। तो राहु केतु और शनि के लिए हमें की शांति के लिए हम ये वाला स्टोन धारण कर सकते हैं। जैसे ये लाजवत्र है और इसमें हम गोनेट भी पहन सकते हैं और गोमेद भी पहन सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा ये माना गया है और ये सर्वश्रेष्ठ है। तो आप इसे राहु केतु और शनि की शांति के लिए पहन सकते हैं। तो मैं बताना चाहूँगी कि कैसे कैसे लोग, मतलब जो जो कुंडली में प्रॉब्लम होती है शनि और राहु केतु करते हैं, तो मैं वही बताऊंगी कि अगर आपकी कुंडली में ये चीज़ें परेशान कर रही हैं तो आप लोग भी इसे धारण करेंगे तो आपके भी सारे बिगड़े हुए काम बन जाएंगे। तो जैसे कि अगर राहु हमारा आज सफल है या शुभ हमें लाभ देता है कुंडली में, तो हमें पहनना चाहिए। ये राहु जन्म कुंडली में अशुभ फलदायक हो तो हमें ऐसे, ये ऐसा इंसान कैसा होता हैगा, ये अशांति करता है और काफ़ी ये बात को कभी भी नहीं मानते ऐसे लोग जो जिनका राहु केतु और शनि खराब होता है और नीच, मतलब नीच जैसे लोग होते हैं, क्योंकि राक्षस योनि में आता है ये राहु और केतु, और तो ये कभी भी समाज में बदनामी करवा सकते हैं, असफलता रहते हैं। कभी इनकी नौकरी लग रही होती है, कभी नौकरी छूट रही होती है, कभी इनकी वाइफ जैसे इनकी शादीशुदा होते हैं तो ये कभी इनकी स्त्री के साथ नहीं बन पाती, स्त्री पुरुष में कष्ट बना रहता है, दूषित भोजन भी खाते हैं, मांस मदिरा का सेवन भी करते हैं और ऐसे लोग कभी भी धार्मिक नहीं होते। ये भगवान को या उनकी आस्था में इनका ध्यान नहीं लगता और कब बहुत ऐसे ऐसे काम करवा देता है राहु, जैसे कि मुकदमा हो गया, पुलिस हो गया, थाना हो गया, ऐसे काम करवाता है। सारे असफल कामों के लिए राहु और केतु माना गया है। और शनि अगर ख़राब है तो आज मैं ये बताना बताने की कोशिश कर रही हूँ आपको कि अगर आपकी जन्म कुंडली में ये चीज़ें दोष दे रही हैं या पापी घर होके बैठे हैं शनि राहु केतु, और ये अग्नि अग, मतलब ये अग्नि का होता है, क्रोध भी बहुत लेके आता है, तो इसलिए और साथ साथ राहु और केतु अगर ख़राब है तो ये हमारी जन्म कुंडली के हिसाब से हमें रोग भी करता है, गुप्त रोग हो जाते हैं, शरीर का रोग हो जाता है बहुत सारी, और ब्लड में भी थोड़ा सा इन्फेक्शन ऐसे लोगों को बना रहता है, इनका ब्लड में भी थोड़ा रहता हैगा, रोग होने के कारण हो बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज आपको मैं बताऊंगी कि आप क्या-क्या उपाय करें तो जो कि आपके राहु केतु और शनि आपके शांत रहेंगे, शांति आपके ग्रह जन्म कुंडली में बना के रखेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको शनि के पहले बता रही हूँ कि अगर जन्म पत्रिका में अगर शनि की स्थिति शुभदायक नहीं हो तो हमें क्या-क्या करना चाहिए। तो जैसे कि काली गाय का हम, काली गाय को हम रोटी खिला सकते हैं और तेल का हमें दान करना चाहिए। शनि की दोष की शांति हेतु हमें नीलम धारण करना चाहिए। काला वस्त्र, लोहा अथवा जटा वाला नारियल, उड़द, तिल और छाता, जूता, कंबल ये हमें ज़रूर दान करने चाहिए। तो इससे हमें दक्षिणा में दे के हमारा शनि थोड़ा सही रहता है, हमें कम फलदायक फलदायक हमें काम करना लगेगा। अशुभ अपने जो चीज़ें हैं वो हमें कम भोगनी पड़ेंगी। तो आपने ये इन चीज़ों का हमें दान करना चाहिए और हमें बीच की उंगली में लहसुनिया सॉरी लाजवत्र हमें पहनना चाहिए और गुनेट भी पहन सकते हैं और गोमेद भी पहन सकते हैं। और राहु की अगर महादशा चल रही है, जैसे कि हमें मुकदमा बना देता है या पुलिस केस करवा देता है या आपकी नौकरी लग रही है और नौकरी छूट जाती है, तो आपने क्या करना हैगा कि अगर राहु ग्रह के दोष निवारण हेतु बहुमूल्य परिस्थिति में है तो हमें खांड खांड जो आती है गुड़ की खांड, वो तलवार या उसका दान देना चाहिए। काली भेड़, गोमेद, लोया, कंबल और सोने का नाग, तिल पूर्ण तामपत्र जो तांबे का पात्र होता है उसको दान, पूरा गेहूं जैसे ही चावल भर लिया, उड़द की दाल भर ली, हमें पूरा वो भर के तब हमें दान देना चाहिए। उससे हमारा राहु की शांति बनी रहती है। अगर हमारी जन्म कुंडली में केतु हमें परेशान कर रहा है तो उसके अनुसार हमें दोष कारक होने के लिए छल्ला, छाग, बकरी का दूध का दान करना चाहिए। और केतु की ग्रह ग्रह करी हमें प्रतिदिन स्वस्थ और वैधि रूप से लहसुनिया लहसुनिया हमें ज़रूर धारण करना चाहिए उसमें, तो हमारा केतु शांत रहता है। और कस्तूरी, कस्तू, जैसे कस्तूरी वो आता है तेल तो हमें कस्तूरी का तेल भी हमें दान करना चाहिए और ऊनी वस्त्र जैसे कि कंबल हो गया, लोया हो गया, छाता एवं उड़द, साबुत उड़द और काला कोयला का ज़रूर दान करना चाहिए। या अगर हो सके तो आप ऐसा करें कि आपने एक कपड़ा लेना है काला, उसमें उड़द की दाल लेनी है, एक सिक्का लेना है तांबे का और आपने उसमें एक कोयला रखना है और कील रखनी है और एक रुपये का सिक्का जो आता है स्टील का वो रखना है। ये पाँच से सात चीज़ें करके और उसकी पूरी गांठ लगा लेनी है और आपने जमुना जी या गंगा जी जाना है या बहती हुई कोई नदी आपको मिल जाए तो आपने वहाँ जाके उस पोटली को छोड़ देना है और आपने मंत्र बोलना है, ओम राहुवे नमः या तो ओम हे हीम ओम हे हीम क्लीम चामुंडाय विच्चाय नमः, माँ का बीज मंत्र का हमें जाप करना है या तो ओम हे ही, ओम शनि शनिचाय नमः का जाप करना है। आपको ये मैंने तीनों मंत्र बताए हैं, आप इसका जाप करके 21 बार या तो फिर इक्यावन बार आपने ये जाप करना है, करके उस पोटली को छोड़ देना है, बहते हुए जल में प्रभावित कर देना है और उसके बाद पीछे मुड़ के देखना नहीं है। आपका राहु और केतु शांत हो जाएगा कुंडली में, जैसे कि मैंने आपको बताया। ये आपको मैंने तीनों उपाय बताए और आपने ऐसे ही करना है। और अगर कर सकते हैं शनि को और राहु को ज़्यादा ही शांत करना है तो आपने क्या करना है, घोड़े की नाल को लेके आना है घर में, लेके आके और उसके बाद शाम को जैसे राहु काल लग जाता है तो अब आपने मंदिर जाना है, शनिदेव को एक दिया जलाना है सरसों के तेल का, उसमें हमें काले तिल उड़द और एक कील डाल के हमें वो लगाना है दिया शनि मंदिर में। और जो शनि देव का जो कटोरा तेल का भरा होता है सरसों की तेल का, उसके अंदर वो घोड़े की नाल को डालना है और उसे तेल पूरा अच्छे से लगा के और वो घर ला के अपने मेन गेट पे आप लगा सकते हैं। तो उससे हमें बहुत ज़्यादा राहु और शनि शांत करते हैं हमारी कुंडली में। तो आपको मैंने ये उपाय बताए फ्रेंड्स, राहु और केतु और शनि की शांति के लिए। तो ये उपाय करना और उसके बाद आप बताना कि आपको कितना फ़र्क लगा। अगर और भी आपको उपाय चाहिए तो मैं आपको अगली नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने की कोशिश करूँगी फ्रेंड्स। और फिर एक नई डॉक सॉरी फिर एक नई वीडियो के साथ आती हूँ। जय महाकाली, जय माँ विंध्यवासिनी।